अस्सलाम वालेकुम शेख, मेरा नाम ज़ैन खान है और मैं मेरठ से बोल रहा हूँ। और मेरा सवाल ये है कि क्या सिर्फ Tehqeeq के लिए बाइबल को पढ़ा जा सकता है ताकि उससे ईसाइयों को दावत दी जा सके, क्योंकि उसके अंदर तौहीद की बातें भी मौजूद हैं और उसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की बशारत भी दी हुई है, तो क्या उसे पढ़कर ईसाइयों को हवाला दिखाने के लिए पढ़ा जा सकता है? आप इसकी कुरान और सुन्नत की रोशनी में वजाहत करें। जज़ाकल्लाह खैर।
भाई साहब का सवाल है, इनका पूछना ये है कि क्या Tehqeeq के लिए दूसरे मज़हब की किताब पढ़ सकते हैं कि नहीं, उनको हवाला दिखाने के लिए, बताने के लिए। तो देखिए, जानकारी के लिए पढ़ने में कोई मसला नहीं है, आप कोई भी किताब पढ़ सकते हैं। कुरान और हदीस में तो ऐसा कहीं नहीं है कि आप कोई दूसरे मज़हब की किताब नहीं पढ़ सकते हैं, बल्कि ख़ास तौर से जो आसमानी मज़ाहिब हैं उनके हवाले भी कुरान में कई जगह हैं, फ़ी सुहफ़ इब्राहीम और मूसा, और कई जगह अल्लाह ताला ने हवाले दिए हैं पुरानी किताबों के, इंजील के वगैरह के। तो अगर कभी हवाले की ज़रूरत पड़ जाए, बात करने की ज़रूरत पड़ जाए, कुछ दिखाने की ज़रूरत पड़ जाए, और कोई ऐसी चीज़ जो हमारे इस्लाम में है उनकी किताब में भी है, और दोनों को साथ लेकर किसी के सामने बात रखने की ज़रूरत पड़ जाए, तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है, हवाले दिए जा सकते हैं। लेकिन याद रहे कि आज हमारे बीच बहुत सारे लोग ऐसे नज़र आते हैं जो दीगर मज़ाहिब की किताबों में पूरा तखस्सुस रखते हैं, यानी उनकी एक एक इबारत, एक एक बात रटने की कोशिश करते हैं और सिर्फ उसी को मवाद बना के दावत देने की बात करते हैं। कुरान क्या कहता है नहीं पता, अहादीस में क्या है नहीं पता, यानी कुरान और हदीस से ज़्यादा दूसरी किताबें सीखने की कोशिश करते हैं। तो ये तरीका गलत है। ऐसा क़तन मुनासिब नहीं है कि आप जो है कुरान भूल जाएं, हदीस भूल जाएं और दूसरी किताबों के माहिर हो जाएं। इसको कहते हैं ना, कौवा चला हंस की चाल अपनी चाल भूल गया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि दूसरों को दावत देने के लिए आप अपना कुरान ही भूल जाएं, अपना हदीस ही भूल जाएं। तो आदमी को अपने इस्लाम, अपने मज़हब की पूरी मालूमात होनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर कहीं ज़रूरत पड़ती है दूसरे मज़ाहिब की किताबों का मुताला करने की, उसमें कोई चीज़ तलाश करने की, तो गुंजाइश है, कर सकता है। कुरान हदीस में ऐसी कोई ममानियत नहीं है, बल्कि कुरान में जहाँ जहाँ पुरानी किताबों के हवाले हैं उससे एक इशारा मिलता है कि आज भी हम हवाले दे सकते हैं। ये और बात है कि उन हवालों की कोई सनद नहीं है, यानी कोई गारंटी नहीं है कि वो चीज़ें सही हैं या गलत हैं, उसमें क्या सही है क्या गलत है कोई गारंटी नहीं है, कोई भरोसा नहीं है उनका, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी नहीं ली थी। अलबत्ता हमारे मज़हब से अगर तायीद होती है तो गालिब गुमान ये है कि ये आसमानी की तरफ से, इंसान की तरफ से नहीं लिखा गया। तो हवाले दिए जा सकते हैं, पढ़ा जा सकता है, लेकिन ये जहन में रहे कि अपना मज़हब छोड़ के नहीं।
कुरान छोड़ के नहीं, हदीस छोड़ के नहीं। ऐसा नहीं कि बराए नाम कुरान की तीन चार आयतें याद कर लिया, सिर्फ बराए नाम, एक दो हदीस रट लिया बराए नाम, बाकी पूरी मेहनत दूसरे मज़हब की किताबों को पढ़ने में हो रही है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप कुरान में महारत हासिल कीजिए, हदीस यानी इस्लाम को पूरा जानिए, उसके बाद दूसरों को इस्लाम की दावत दीजिए। ये क्या अपना कुछ पता ही नहीं, ना कुरान आता है ना हदीस आता है, कुछ नहीं आता, और वो दूसरी मज़हब की किताबें उठा उठा के आप दावत का नाम ले रहे। ये एक फैशन है और कुछ नहीं। ये इस्लाम से नावाकिफ़ लोग हैं। ये अगर दावत देते हैं तो सिर्फ लोग अपना एक नाम की तरह से, एक सरनेम की तरह से मज़हब अपना बदलते हैं। आजकल फैशन बन चुका है, लोग जो कहते हैं ना कि हम इस्लाम कबूल करते हैं, इस्लाम नहीं कबूल करते। जैसे सरनेम होता है किसी का, खान होता है, अंसारी होता है, फलां होता है, जाके गजट पेपर बनवा के अपना सरनेम चेंज करा लेता है। ऐसे ही शौक़ में, फैशन में आदमी अपना मज़हब चेंज करता है। कल को कुछ था, आज मुसलमान, परसों कुछ, परसों कुछ, क्या तमाशा हो रहा है। तो ये सब इन्हीं लोगों की वजह से हो रहा है जिन्होंने दावत को एक फैशन बना के रखा है। यानी वो खुद नहीं जानते इस्लाम के बारे में, दूसरों को क्या खाक इस्लाम की तालीम देंगे, क्या खाक दावत देंगे जब खुद नहीं पता है। तो, तो पहले खुद तो जानो अल्लाह के बंदे कि इस्लाम क्या है, कुरान क्या है, हदीस क्या है। खुद नहीं पता, दूसरों की किताबें खोल खोल के जो है लोगों को मुसलमान बनाते फिरते हैं। मुसलमान मुसलमान नहीं होते, ये सिर्फ जो है सरनेम अपना बदलते हैं। इसकी दलील ये है कि आप देखिए इनमें कितने सारे लोग हैं जो अपने आप को मुसलमान कहने के बाद कुरान हदीस के साथ दिन रात खिलवाड़ करते हैं। कभी फ़ितन की हदीस के पीछे पड़ जाएंगे, कभी इजमा का इनकार करना शुरू कर देंगे, यानी वो इजमा जो कुरान हदीस से साबित है, कभी फलां जगह डिस्टर्ब करना शुरू, यानी पूरे इस्लाम को तोड़ना फोड़ना शुरू कर देंगे। इस्लाम में आने के बाद पूरे इस्लाम को ऐसा लग रहा है कि पूरी दुनिया में बस यही इस्लाम समझे हैं, यानी जुमा जुमा आठ दिन नहीं हुआ इस्लाम कबूल किए हुए, अब ये पूरी दुनिया को इस्लाम सिखाने चले हैं। ये सारी मुसीबत क्यों आती है? क्योंकि इनको बुलाने वाला एक नाकिस मालूमात लेकर जो है इनको इस्लाम की तरफ बुलाता है, और आने वाला भी सिर्फ वही देखकर आता है, बाकी ना बुलाने वाले को ना आने वाले को किसी को नहीं गरज है कि पूरे कुरान में क्या है, अहादीस में क्या, उससे कोई मतलब नहीं। दो तीन टॉपिक उठा रखा है, उसी के नाम पे लोगों को बुलाता है और उसी के नाम पे इस्लाम कबूल करवाता है। और नतीजा होता है कि जब इस रास्ते से कोई मुसलमान बनता है तो सारे मुसलमानों के लिए मुसीबत बन जाता है। वो एक आए दिन एक ना एक चीज़ का इनकार करता फिरता है, यानी पहले से आदमी तैयार नहीं। इस्लाम में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ये बंदा नहीं जानता था पहले, अब इस्लाम होने के बाद सुना कि अरे ये भी इस्लाम है, तो क्या करेगा, सब एक तरफ से सबका इनकार करना शुरू कर देगा। तो खुलासा ये है कि भाई ज़रूरत पड़े तो आप पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं, लेकिन ये कि कुरान हदीस छोड़ के उसी के पीछे पड़ जाना ये मुनासिब नहीं है। उम्मीद है कि ये बातें आपके लिए वाज़ेह हो गई होंगी।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।